नमस्कार। MPPSC forest service examination 2021 इस एग्ज़ाम के लिए अभी तक अपनी दो क्लासेस आ चुकी हैं छोटी छोटी रही। तीसरा पार्ट जो है वो आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी तक हम लोग जो स्टडी कर रहे थे, जो अपनी Forestry की डेवलपमेंटल फेजेस हैं या इसका जो इतिहास है प्राचीन काल से लेके मॉडर्न तक, और उसमें भी जो कुछ बड़े-बड़े जो इवेंट हुए हैं, हर छोटे-छोटे इवेंट को कवर करना एक तो यहाँ ज़रूरी भी नहीं है और पॉसिबल भी नहीं है। तो जो मेजर इवेंट हुए हैं उन्हें हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे। और अपनी स्टोरी जो है वो एंशिएंट इंडिया से लेके देश के आज़ाद होने से पहले तक का जो पीरियड था वहाँ तक कंप्लीट कर चुके थे। आज की क्लास में हम लोग 47 से लेकर के जो करंट टाइम है उसके बीच के जो मेजर इवेंट हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। इसमें डिस्कशन में आगे बढ़ें उससे पहले दो चीज़ें और देख लेते हैं। फर्स्ट, ये जो अपनी क्लास है रेगुलर बेसिस पे डेली 5 पीएम पे आना, कई बार ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो अगर इसमें इरेगुलरिटी ज़्यादा हो जाती है तो जैसे सपोज़ आपको एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास डेली डेली वाइज हो, उससे बेहतर है कि दो ढाई घंटे या तीन घंटे की क्लास आपको अल्टरनेट मिल जाए। <clears throat> एम डब्ल्यू एफ में मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे, तो ऐसे आप नौ दस घंटे के आसपास आप वीक क्लास अगर आपकी होती जाती है तो आप आराम से सिलेबस कवर कर लेते हैं। सेकंड थिंग, आपको क्लास का वेट नहीं करना है। क्लास जैसे ही कंडक्ट होगी, अगर कब सपोज कई बार कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है तो ये जैसा भी होगा वो आपके पास अपलोड हो जाएगा और आपके जो पेड ग्रुप है वहाँ पर उसकी लिंक शेयर कर दी जाती है। तो जब भी वॉच वो अपलोड हो जाएगी आप उसे तब वॉच कर सकते हैं, अपनी सुविधा के अनुसार वॉच कर सकते हैं। आपको क्लास का वेट नहीं करना है कि आप 5 पीएम पे क्लास आएगी, 5:10 हो गए, 5:15 हो गए, अभी तक नहीं आई। इसमें वेट करके टाइम खोटी करने की ज़रूरत नहीं है। आप क्लास को इस टाइप से लीजिए कि आप अपनी सुविधा से जब आपकी इच्छा हो, जब आपके पास फ्री टाइम हो, जो आपका रेगुलर करिकुलम है उससे जब आप रिलैक्स हो तब आप इसे वॉच करिए। तो अपनी आज की स्टोरी शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग अपना जो पुरानी क्लास में हम लोगों ने पिछले पार्ट में हम लोगों ने फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया इसके बारे में, sorry forest research institute FRI के बारे में थोड़ा पढ़ा था। बस उसी को एक टाइप से रिवाइज कर लेते हैं कि जब ये बनी थी, कब बनी थी, 1906 में। ये 1906 कई बार कंफ्यूजन कर देती है, तो याद रहे पहले 9 है और ये 6, इनकी बनती नहीं है।
क्योंकि कई बार एग्ज़ाम में ये 1905 और 1906 दोनों ऑप्शन में दे देते हैं, ऐसा कई बार हो चुका है। और 1905 को हम लोग बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा बंगाल का पार्टीशन। तो ये बार बार आता है तो कई बार ये इंटरमिक्स हो जाते हैं, कन्फ्यूज़न हो जाता है कि एफ आर आई 1905 में बना या 1906 में बना। <clears throat> तो याद रहे 1905 नहीं है, ये 6 ही रहेगा। और इसके जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे विलमोंट, फर्स्ट प्रेसिडेंट, इन्हें याद रख लेना। वैसे आने की उम्मीद है नहीं इसकी। ये जो एफ आर आई है, पहले इसका नाम क्या हुआ था, जब स्टेबलाइज हुई थी तब क्या हुआ करता था, उस टाइम पे था इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट। बाद में आज़ादी के बाद हमने आई को गायब कर दिया और केवल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट या सिंपल वे में एफ आर आई रह गया। इस पे कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि एफ आर आई की लोकेशन कहाँ है, देहरादून, कम से कम 20 बार से ज़्यादा पूछा जा चुका है। कब बनी, 1906 में। Forestry रिसर्च की या Forestry सब्जेक्ट उससे एरिया से, फॉरेस्ट एरिया से रिलेटेड कोई प्राइम इंस्टीट्यूट कौन सी है, तो वो अपनी एफ आर आई है। एफ आर आई के बाद में अपनी हिस्ट्री आगे चलती रहेगी। लेटर फेज में जब भोपाल गैस ट्रेजेडी होती है 84 में, तो 85 में मिनिस्ट्री आती है, ministry of environment and Forestry. इसके बाद ये मिनिस्ट्री, क्योंकि अब फुल फ्लैज जब मिनिस्ट्री आ जाएगी तो ये एक फॉरेस्ट एजुकेशन से रिलेटेड वर्क करने के लिए ये 88 में आई सी एफ आर ई एक बॉडी के गठन करते हैं, एक संस्था का गठन करते हैं, Indian Council of Forest Research and Education. कब बनाते हैं, 88 में। ये जो आई सी एफ आर ई है इसके बारे में हम लोग तबीयत से आगे पढ़ेंगे, आगे Forestry का जो एजुकेशन सिस्टम है उसको स्टडी करेंगे, तब इसे डिटेल में पढ़ा जाएगा। अभी बस आप थोड़ा बहुत मोटा माटी याद रख लो कि ये 88 में बनती है। ये बनाने में भी ये लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर में एक ऐसी ही संस्था होती है I C A R, Indian Council of Agriculture Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। कहाँ है ये? भी दिल्ली में है, पूसा। पूसा पूसा इसी का शॉर्ट फॉर्म पहले हुआ करती थी। एक हेनरी फिलिप के नाम से एक पर्सन था यूएसए का, वो एक टाइप से बोलते हैं मानवीय कार्य करने वाला, फिलैंथ्रोपिस्ट। तो उन्होंने पैसा दिया था और बिहार में एक जगह उन्होंने एग्रीकल्चर फील्ड में रिसर्च के लिए एक संस्था का गठन कर दिया। तो क्योंकि वो फिलिप था तो इससे ले लिया पी, और यूएसए का था तो इससे हो गया पी और यूएसए, तो उसका नाम हो गया पूसा। तो ऐसे बिहार में एक पूसा एक जगह का नाम पड़ गया उस बिल्डिंग की वजह से, उस एरिया को ही पूसा बोला जाने लगा, क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड संस्था थी और पूरे बिहार में एक टाइप से वो प्राइम हो गई। अगर कहीं कोई एग्रीकल्चर से फील्ड हो रहा है तो किसान के लिए ध्यान में रहता है, अच्छा वहाँ पर सीड अच्छा मिलता है, उनने ऐसा बताया था कि ऐसी बीमारी को ऐसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो इस टाइप से पूसा फेमस हो गई थी। बाद में भूकंप आता है शायद 28 या 29 के आसपास, उन्नीस सौ उनतीस के आसपास, तो वो बिल्डिंग कोलैप्स हो जाती है। और फिर अपनी राजधानी भी जो है देश की कोलकाता से 1911 में दिल्ली में आ जाती है। जब आपको पूरी नई बिल्डिंग बनानी ही है तो फिर क्यों ना नई जगह बनाई जाए, तो दिल्ली में एक साइड में एक एरिया दे दिया गया था और उसका नाम रख दिया गया पूसा। तो इस टाइप से ये आई सी ए आर कहाँ है? पूसा, नई दिल्ली। इसका जो फ्रेमवर्क था बिल्कुल कॉपी पेस्ट कर दिया गया, उसी के फ्रेमवर्क के बेसिस पे हमने आई सी एफ आर ई का गठन किया। और जब आई सी एफ आर ई बन गया तो जैसे ये एफ आर आई है, आपको पता है कि दुनिया के कुछ चुनिंदा संस्थानों में से ये है, क्योंकि 1905-6 के टाइम पे दुनिया में कितनी संस्थाएं होंगी, 10-15। तो इतनी प्राइम अगर कोई बिल्डिंग है, इंस्टीट्यूशन है, और अब इस इंस्टीट्यूशन को आप किस यूनिवर्सिटी के अंडर डालोगे? जितनी भी यूनिवर्सिटी बनी है ज़्यादातर देश की आज़ादी है उसके बाद ही बनी है। कुछ छोटे मोटे पहले हो सकती हैं, लेकिन अगर इसे किसी यूनिवर्सिटी का पार्ट बनाते हैं तो एक टाइप से इसकी जो वैल्यू है उसे आप घटा रहे हैं। तो बाद में आई सी एफ आर ई बना दी गई। पहले आई सी एफ आर ई जब नहीं था तब देश में जितना भी Forestry से रिलेटेड जो भी वर्क होता था पूरा कंट्रोल ये पूसा से किए, इससे एफ आर आई से किया जाता था। बाद में हम लोगों ने आई सी एफ आर ई बना दी और इसके अंडर एफ आर आई को इसके अंडर डाल दिया गया। हाल फिलहाल में ये आई सी एफ आर ई है कहाँ, थोड़ा देख लेते हैं, फिर हम आगे डिटेल में देखेंगे। ये अपनी मेन बिल्डिंग है एफ आर आई की, क्या है, एफ आर आई। इसी के बगल में एक खंडर पड़ा हुआ है फॉरेस्ट स्कूल, कौन सा वाला, जो 1878 में बनाया था। इसी के साइड में एक इधर बिल्डिंग बना रखी है जिसको बोलते हैं I C F R E, Indian Council of Forest Research and Education. हालांकि इसमें जो एम्प्लॉय है सभी के सभी ये एफ आर आई वाले ही हैं, एक टाइप से सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन हो गए। एफ आर आई के बिल्डिंग के सामने आपने गूगल कर लेना, बहुत बड़ा सा ग्राउंड है।
और एक यहाँ पर एक बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग का नाम है Indira Gandhi national forest academy, Indira Gandhi ji के नाम पे है। पूछा जाता है कि आईएफएस वालों की ट्रेनिंग कहाँ होती है, स्टेट में पूछेंगे, आईएफएस वाले नहीं, तो कहाँ होती है? देहरादून में, किसमें? इग्नफा में। ये पूछा जाता है कि आईएफएस वालों की जो बिल्डिंग है उसका नाम किस प्राइम मिनिस्टर के नाम पे है। जैसे पुलिस वालों की है लाल बहादुर शास्त्री के नाम पे है, किसी के किसी और के नाम पे है, कोई नेहरू के नाम पे है, तो ये इंदिरा गांधी जी के नाम पे है। इसी के बगल में एक कॉलेज और है, रेंजर कॉलेज, जहाँ पर एसीएफ वालों की ट्रेनिंग होती है। तो एक टाइप से यहाँ का ग्राउंड है जिसमें एसीएफ वाले सुबह सुबह धूम धमा, धमा चौकड़ी मचा रहे होते हैं, और इसके सामने ग्राउंड है, इसमें आईएफएस वाले उछल कूद कर रहे होते हैं। इधर आईएफएस वालों का एक हॉस्टल है, तो वहाँ पर ये रह लेते हैं। ये थोड़ा बहुत बेसिक मोटा माटी आपको याद रहेगा। मेन मुद्दा ये था कि जो एफआरआई है उसे किसी और यूनिवर्सिटी के अंडर नहीं रखा जा सकता, इसलिए उसे 1991 में डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया। अब जैसे आईसीएफआरई है, इसको ऑटोनॉमी कब दे दी गई? क्योंकि पहले आईसीएफआरई बना भले ही दिया गया, लेकिन उसे एक लेवल से ज़्यादा फ्रीडम नहीं थी। वो लगभग किसी के मिनिस्ट्री के अंडर कहीं बहुत नीचे लेवल पर काम करती थी, कई बार वो एफआरआई वालों के अंडर काम कर रही है। बाद में उसे 1991 में इसे भी ऑटोनॉमी दे दी जाती है आईसीएफआरई को, और इसे डीम्ड यूनिवर्सिटी बना दिया जाता है और इसे इसके अंडर डाल दिया जाता है। प्रेजेंट में आईसीएफआरई के अंडर 8 या 9 संस्थाएं हैं एफआरआई जैसी अदर हैं, जैसे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट अपनी जो जबलपुर में है वो भी आईसीएफआरई के अंडर आती है, और इनके पास 4 या 5 रिसर्च सेंटर हैं। तो ऐसी लंबी चौड़ी बॉडी है, फ्रेमवर्क। आगे जब करेंगे तब डिस्कस करते रहेंगे इसके बारे में। एक क्वेश्चन जैसे फॉर एग्जांपल के लिए क्वेश्चन है कि forest research institute started in the year. अब ये देखो 1905 और 1906 दोनों है। बताने का पर्पज यही था कि इसका आंसर ये है, ये मत लगा देना, यहाँ गड़बड़ी हो जाती है। अब आते हैं आज की क्लास पे। अपने देश की भाई आज़ादी हो जाती है। देश की आज़ादी होने के बाद के जो इवेंट थे उन्हें देखते हैं। सबसे पहले आपने पढ़ा था कि 1914 में जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था, उस टाइम पे हम लोगों ने बोर्ड ऑफ Forestry स्टेबलाइज किया था 1914 में, फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम पे। क्यों किया गया?
जिससे फॉरेस्ट जो रिसोर्सेस हैं उनको इस टाइप से रेगुलेट किया जा सके कि फर्स्ट प्रायोरिटी जो नेवल है उसे दिया जा सके, जैसे शिप बिल्डिंग को प्रमोट कर सके, क्योंकि नेवी जो है उसे वार लड़ना है, उसमें जो शिप है वो कोलैप्स हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे, नए शिप चाहिए, तो ये वहाँ पर जाए। अदर्स को सेकेंडरी कर दिया गया। 1935 का जो एक्ट आता है उसमें जब फॉरेस्ट जो है स्टेटों को ट्रांसफ़र हो जाता है तो फिर सेंटर पे ये बोर्ड की ज़रूरत ही नहीं रही। जब देश आज़ाद होता है तो सबसे पहले 48 में यही काम किया जाता है। 48 में बोर्ड ऑफ Forestry जो था सेंट्रल लेवल का, उसका गठन किया जाता है। Central board of Forestry purpose उस टाइम पे भी आपकी डिफेंस सिक्योरिटी के इशू है, तो ये बोर्ड क्या करेगा Forestry को, क्योंकि अब स्टेट हो गए हैं तो स्टेट अभी भी स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन सेंट्रल लेवल पर रिसर्च एजुकेशन वाले फील्ड में कोई खास कुछ है नहीं। कोऑर्डिनेशन करना सेंटर को, जैसे एग्रीकल्चर भी स्टेट सब्जेक्ट है लेकिन सेंटर करता है उस पर काम, तो उस टाइप से एक कोऑर्डिनेशन हो सके, स्टेटों को रेगुलेट किया जा सके, तो उसके लिए एक सेंट्रल लेवल पे बॉडी बन गई। नेक्स्ट इवेंट है, इंपॉर्टेंट इवेंट है सर्विस में इंडियंस की एंट्री। तो 49 में फर्स्ट टाइम एक इंडियन है एम डी चतुर्वेदी, इनको आईजीएफ बनाया जाता है। तो ये फर्स्ट इंडियन आईजीएफ है, यानी कि धीरे धीरे जो इंडियंस की एंट्री थी, देश आज़ाद भले ही 47 में हो गया, लेकिन फॉरेस्ट में जो हायर लेवल के ऑफिसर थे वो ये गोरे ही बैठे थे। 49 में फर्स्ट टाइम इन्हें आईजीएफ बनाया, बनाया गया। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि मेरी जो यूनिवर्सिटी थी पंतनगर 1960 में बनी थी, 1960 में, तो 60 से लेके लगभग पचहत्तर छिहत्तर, सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स तक उसमें जो भी डीन, एसोसिएट डीन, डायरेक्टर, जो भी कोई रिसर्च सेंटर है तो उसके डायरेक्टर रहते थे, प्रोजेक्ट हेड, ये सारे के सारे फॉरेनर थे। 75 76 तक सब के सब वही है। कहीं सेवन मीन्स 80 के आसपास तब कहीं जाके इंडियंस की उस, अ, डीन लेवल पे एंट्री हो पाती है। तो ये स्टार्टिंग में इनका काफ़ी ज़्यादा दबदबा रहता है इसमें। तो कौन आए? एम डी चतुर्वेदी। कई बार पूछा जा चुका है कि फर्स्ट इंडियन आईजीएफ, फर्स्ट आईजीएफ तो ब्रांडिस ही है, सेकंड सिलिच। ये फर्स्ट इंडियन कौन है? M D Chaturvedi.
अब जब देश आज़ाद होता है उस टाइम पे जो दुनिया भर की मिनिस्ट्री बनती है, तो वैसे ही एक मिनिस्ट्री हुआ करती थी एग्रीकल्चर। अभी भी बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जिसमें Forestry की मिनिस्ट्री नहीं होती है, उनमें जो एग्रीकल्चर वाली मिनिस्ट्री है वही Forestry का काम देखती है। यूएनओ उसकी जैसे बॉडी है, आपने एफएओ सुना है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। अब इसमें क्या है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ये ए है एग्रीकल्चर का, तो ऐसा लगता है कि ये तो एग्रीकल्चर की संस्था है, लेकिन यूनियन लेवल पे मीन्स इंटरनेशनल लेवल पे Forestry का काम पूरा यही देखती है यूएनओ का। तो एग्रीकल्चर वाली जो मिनिस्ट्री है उस टाइम पर भी जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर है उसी का एक डिपार्टमेंट हुआ करता था Forestry. मतलब जैसे आज इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री है उस टाइप की मिनिस्ट्री नहीं थी, केवल एक डिपार्टमेंट था। तो उस टाइम पे 1950 में जो उस टाइम के डायरेक्टर थे, सॉरी जो मिनिस्टर थे एग्रीकल्चर मंत्रालय के, उन्होंने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया प्लांटेशन का, या बोल सकते हैं कि एक त्यौहार के रूप में ट्री प्लांटेशन को प्रमोट किया, जिसे बोलते हैं वन महोत्सव। एक इसका क्वेश्चन और है, central board of Forestry was constituted, तो आप लगा लोगे इसमें 48 है अपना वन महोत्सव। तो उस टाइम पे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हुआ करते थे के एम मुंशी, गुजराती थे और ये लिटरेचर वगैरह में ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। इनने कविताएँ, कहानियाँ, निबंध इस टाइप की बुक्स वगैरह लिखी है। तो एक बार कहीं क्वेश्चन पूछा गया था कि मीन्स वो फेमस पर्सनैलिटीज़ जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर भी रहे हैं स्टार्टिंग में और ये लिटरेचर फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो उसमें ये के एम मुंशी है। इन्होंने 1950 में, कब? 1950 में, ध्यान रखना ये बावन नहीं है, 1952 नहीं है, ये 1950 है। मैं 50 क्यों, 52 क्यों बोल रहा हूँ कि उस टाइम पे ये बीच बीच में जब सेंट्रल लेवल पे वन महोत्सव की तैयारी होती है तो जो ministry of forest, ministry of environment, forest and climate change है, इसके जो सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर हैं वो सेक्रेटरी सभी मंत्रालयों को बोलते हैं भाई सभी को वन महोत्सव मनाना है, तो वो एक नोटिस रिलीज कर देते हैं। वो नोटिस में उन्होंने एक बार 1952 लिख दिया था जो कि गलत था। उस नोटिस को मैंने भाई गलती से पढ़ लिया।
2014 का जो 15 में पेपर हुआ था अपना एमपी वाला 2014 एमपीपीएससी फॉरेस्ट सर्विस 2014 इसका पेपर हुआ था 2015 में दिसंबर के आसपास, ऑनलाइन था। उसमें उन्होंने यही पूछ लिया था कि वन महोत्सव की शुरुआत कब होती है। अब क्योंकि मैंने तो लेटर पढ़ रखा था तो बड़ा चौड़ा होकर के मैं 52 लगा के आ गया था, लेकिन गलत हो गया था। भले ही फिर मैंने बोला कि नहीं भाई मैं तो सही हूँ, सेक्रेटरी थोड़ी गलत होगा, भेज दिया, लेकिन एमपीपीएससी वालों ने नहीं माना उसे और फाइनली उसका आंसर 50 ही था। रियल में भी उसका आंसर 50 ही है। तो 1950 में के एम मुंशी गुजराती थे ये, इन्होंने वन महोत्सव की शुरुआत की। वन महोत्सव मतलब फेस्टिवल ऑफ ट्री प्लांटेशन, पेड़ों को लगाने का एक त्यौहार। दिल्ली के जो अपने गांधी जी की समाधि है उस एरिया में ये गए और वहाँ पर इन्होंने पेड़ों का प्लांटेशन वगैरह किया। एक टाइप से वो उन्होंने डेडिकेट कर दिया कि जैसी अपने यहाँ वैसे मानसून कब आता है इंडिया में, अपनी डेट रहती है, आगे सिल्वीकल्चर में पढ़ेंगे, एक जून। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने एक जून एक डेट फिक्स कर दी है और ये बोला गया है कि एक जून अपनी फिक्स है, मतलब मानसून को एक जून को केरला के कोस्ट पे टच कर देना, भले ही बस ऐसे टच कर दे, बस वहाँ पहुँच जाना है तो हम बोलते हैं कि मानसून आ गया। अगर सपोज वो डेट जो है वो एक जून ना होकर के तीन जून या चार जून है तो हम लोग बोल सकते हैं कि मानसून फोर डे डिले चल रहा है। अगर एक जून से पहले आ जाए तो हम लोग बोलते हैं कि मानसून जल्दी आ गया। तो एक डेट हमने फिक्स कर रखी है वन जून की। अब वन जून में तो वो आ रहा है, लेकिन मानसून पूरे देश में आते आते अपने नॉर्थ में भी पंद्रह बीस जून तक आ पाता है, तो टाइम लगता है। तो ऐसा थोड़ी कि आपने एक जून को प्लांटेशन कर दी, जब तक मानसून आएगा ये पेड़ पौधे सूख के मर जाएँगे। तो इन्होंने क्या किया, एक जुलाई पकड़ा। हम लोग वन फेस्टिवल या वन महोत्सव की शुरुआत एक जुलाई से करेंगे और वो एक सात दिन का पीरियड है, उसमें हम लोग बैंड बाजे के साथ लोगों को बोलेंगे पेड़ लगाओ बेटा, पेड़ लगाओ। तो वो वन वीक, वन सप्ताह हो गया। आपको याद क्या रखना है, वन महोत्सव या इसी को बोला जाता है फेस्टिवल ऑफ ट्री प्लांटिंग। कब स्टार्ट किया गया? 1950 में। किसने किया? के एम मुंशी में, मुंशी ने। ये कौन थे? ये उस टाइम के the then union minister of agriculture and food, उस टाइम के कृषि मंत्री थे।
ये कब मनाया जाता है? फ़र्स्ट वीक ऑफ़ जुलाई, <clears throat> जुलाई के पहले सप्ताह में, यानी कि एक से सात जुलाई तक। ऐसा हो सकता है कि सपोज 2023 या 24 में जुलाई का फर्स्ट वीक जो है, एक जुलाई है, वो सपोज फ्राइडे को पड़ रही हो और संडे ख़त्म हो जाए, तो यहाँ जुलाई का फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई का मतलब जुलाई का जो फर्स्ट वीक है वो दो तीन दिन का भी हो सकता है। तो हम लोग उस हिसाब से नहीं चलते हैं। आप ऐसा समझ लीजिए कि या तो आपके आंसर में फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई लिखा होगा या ये लिखा होगा एक से सात जुलाई तक। <clears throat> अब ये एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, ये लोगों को पेड़ लगाने की बोल क्यों रहे थे, जंगल जंगल ये खेल क्यों रहे थे? उसके पीछे रिजल्ट या उसके पीछे का जो रीजन है वो है, ये है एग्रीकल्चर मिनिस्टर। Forestry इनका एक डिपार्टमेंट है, तो Forestry के फील्ड में पूरे देश में जो भी हो रहा है इन्हें पता है। इन्हें ये भी मालूम है कि एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए इकोसिस्टम, देश के इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए हमें देश में वन थर्ड एरिया में फॉरेस्ट को लेके आना है। तो जो अपनी फर्स्ट मतलब आज़ाद होने के बाद जो पहली बार फॉरेस्ट पॉलिसी आएगी या सेकंड नेशनल Forest पॉलिसी जो उन्नीस सौ बावन की आने वाली है, पॉलिसी तो बहुत बाद में आएगी, पहले यहाँ पर डाटा सब कुछ प्रिपरेशन फेज चल रही होती है, तो इन्हें आइडिया है कि हमें क्या करना है। ये भी पता है कि उस टाइम पे फूड का शॉर्टेज है, खाने की बहुत बड़ी समस्या है, तो आपको खाने की सप्लाई बढ़ानी है लेकिन जंगल को बर्बाद नहीं करना है। तो और एक बात और, उस टाइम पे फूड की शॉर्टेज एक इशू है, फ्यूल वुड की सप्लाई, क्योंकि हमारी समस्या है फूड की शॉर्टेज। अगर खाने की सप्लाई बढ़ानी है तो जो फार्म है उससे प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा, और प्रोडक्शन कैसे बढ़ेगा उसके लिए आपको उसमें मिनरल फर्टिलाइज़र डालने पड़ेंगे। और मिनरल फर्टिलाइज़र डालने के नाम पे अपने पास एक ही चीज़ थी, वो थी एनिमल डंग, गोबर खाद। हम लोग उस टाइम पर मेजोरिटी जो गोबर है उसे खाद के रूप में बनाते, यूज़ करते थे, लेकिन उसका बहुत बड़ा पार्ट है जिसे हम लोग फ्यूल में यूज करते थे, उसके कंडे बना करके चूल्हे जलाते थे जिससे अपना फूड प्रिपेयर हो सके, खाना पक सके। तो यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव यही था कि टिम्बर का प्रोडक्शन हो जिससे लोग अपनी ज़रूरतों की जो लकड़ी है वो खुद ही ग्रो कर सकें, और जब लकड़ी ग्रो होगी उसको हम एज ए जलाऊ लकड़ी फ्यूल वुड यूज़ करेंगे तो कंडे पे डिपेंडेंसी अपनी कम होगी, जिससे खेत की उत्पादन क्षमता बढ़े, फूड में, खाने में हम आत्मनिर्भर बने।
दूसरा, ये ट्री है वो एक अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी देते हैं, मतलब एक निवेश का एक अल्टरनेटिव माध्यम प्रोवाइड करवा देते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मैं आज बीस रुपए का एक पेड़ अपने खेत पर लगा देता हूँ, पंद्रह साल वो ग्रोथ होता रहेगा। उस पेड़ को क्या मैं कुछ दे रहा हूँ, पानी फर्टिलाइज़र कुछ देता हूँ, कुछ नहीं, वो नेचुरली ग्रो करता रहेगा। पंद्रह साल बाद जब मैं उसे काटूंगा तो वो बीस रुपए का ही नहीं बेचेगा, हो सकता है वो दो हज़ार का बेचे। यानी कि बीस रुपए का इन्वेस्टमेंट और दो हज़ार का पंद्रह साल बाद रिटर्न, एक टाइप से ये एल आई सी की पॉलिसी जैसा हो गया। बीस रुपए इन्वेस्ट कर दिए, इंश्योरेंस कर दिया, पंद्रह साल बाद दो हज़ार मिल गए, पहली बात। दूसरा, जो मेरा इंश्योरेंस बढ़ रहा है वो मुझे दिख रहा है कि मेरा क्या इंश्योरेंस है, मुझे एल आई सी वालों को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है या कोई और कंपनी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो फार्मर के लिए सिंपल सा तरीका था। तो इस टाइप के अल्टरनेट जो अपॉर्चुनिटी है उनको प्रमोट किया गया। तो उन्होंने बोल दिया गया कि भाई वन महोत्सव जो मनाया जा रहा है उसकी मेन ऑब्जेक्टिव क्या थे, ये ऑब्जेक्टिव लिखे। फ्रूट का प्रोडक्शन हो सके, बढ़ सके, शेल्टर बेल्ट का काम है, विंड ब्रेक और शेल्टर बेल्ट, इन्हें हम लोग आगे पढ़ेंगे। मैं थोड़ा आइडिया दे देता हूँ यहाँ, जिससे आगे काम आएगा ये। आगे हम लोग एग्रो Forestry मैंने डिटेल में पढ़ने वाले हैं। अपने फार्म में खेतों में क्या होता है कि जब हम लोग कोई फसल लगा देते हैं, आप में से उम्मीद है ज़्यादातर लोग ग्रामीण एरिया से हैं, तो जैसे गेहूं है उसमें जब बाली पड़ जाती है उस टाइम पे हम लोग जो लास्ट वाली सिंचाई इरिगेशन करते हैं तो ये अपनी हवा तेज चली, ये फसल जो है वो अपनी टेढ़ी हो जाती है, झुक जाती है, गिर जाती है। इसके लिए एक टर्म यूज़ करते हैं लॉजिंग। कुछ लोग इसे लॉजिंग पढ़ते हैं, कुछ लोग लुडजिंग पढ़ लेते हैं, जो पढ़ना हो वो पढ़ लो। इससे क्या होता है, फसल लौट जाती है क्योंकि ऊपर वजन ज़्यादा है और नीचे पानी देने से ये वाला पार्ट ढीला हो गया। इसका रिजल्ट, क्योंकि ग्रेन दाना जो है अभी भी बन ही रहा होता है, गिरने से थोड़ा डैमेज हो जाता है यहाँ पर, और रिजल्ट होता है कि दाना हल्का रह जाता है, मतलब आपका उत्पादन गिर जाता है। और अगर हमने यहाँ पर पेड़ों की श्रृंखला खड़ी कर दी तो पेड़ क्या करेंगे, हवा को थोड़ा ऊपर उठा देंगे, हवा का इम्पैक्ट जो है वो इस पे उतना नहीं होने देते। तो ये इसकी एक शेल्टर यानी कि छाई प्रोवाइड करवा दी ना। क्या दे दिया, शेल्टर, घर। किसकी है ये, लकड़ी की, तो इसे बोलते हैं शेल्टर वुड।
तो पेड़ शेल्टर वुड भी प्रोवाइड करवा देते हैं मैन क्रॉप ग्रीनरी। तो इस टर्म को गूगल कर लो, जिससे पिक्चर जो है वो आपको याद रहे। कई बार पिक्चर यहाँ डालना पॉसिबल नहीं हो पाता, इंस्टेंटली कुछ टर्म याद आ गया तो बता दिया आपको, तो गूगल करते रहो इन टर्मों को। तो शेल्टर बेल्ट वगैरह बनाना जिससे प्रोडक्शन जो है उसे इंश्योर हो सके। पेड़ लगेंगे तो उससे पत्तियाँ आएंगी, पत्तियाँ आएंगी तो जानवरों को खाने को मिलेंगे। पेड़ इन्होंने इस टाइप के प्रमोट किए जिनमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता था। प्रोटीन ज़्यादा होगा तो जो जानवर होंगे वो हेल्दी होंगे, तो दूध का प्रोडक्शन, मीट का प्रोडक्शन, बहुत सारी चीज़ें बढ़ने वाली हैं। या फिश है, ऑर्नामेंटल ट्री, देश का सौंदर्यीकरण हो, रोड के किनारे फुल फ्लावरिंग वाले पेड़ों को प्रमोट करो। अब वन महोत्सव जब गवर्नमेंट करेगी तो वो तो रोड के किनारे ही करेगी, तो जब रोड जो है उनका सौंदर्यीकरण हो। उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश सरकार, यूपी के जो रोड हैं उनके दोनों साइड जब आप आ जाओगे तो वहाँ पर आपको अक्सर डलवर्जिया सिस्सू यानी कि शीशम के पेड़ों की प्लांटेशन मिल जाएगी। पंजाब में आप जाइए, हो सकता है अपने यहाँ एमपी में भी कुछ एरिया में मिल जाए। पंजाब में कोई कैनाल है, नहर, उसके दोनों किनारों पे या रोड के किनारे आपको यूकेलिप्टस की प्लांटेशन मिल जाएगी। तो इस टाइप से आप पेड़ों को लगा दीजिए। वो पर्पज़ रहा कि आप जैसे गवर्नमेंट है रोड के किनारे लगा रही है तो वो फ्लावरिंग के लिए लगा रही है। टिम्बर प्रोडक्शन भी एक पर्पज़ होता है वहाँ, स्मॉल छोटे साइज के टिम्बर है, सॉइल कंजर्वेशन करेंगे और लोगों को पेड़ों के प्रति लगाव को जागृत करना है। तो ये पर्पज़ थे के एम मुंशी के। अब इसके कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। Who started Van Mahotsav, a festival of tree planting? पेड़ों को लगाने का जो त्योहार है वन महोत्सव, वो किसने स्टार्ट किया? लगा लोगे K M Munshi, B officer. To create tree consciousness and generate enough enthusiast among the people to undertake organized tree planting start as Van Mahotsav in the year. लंबी चौड़ी हिंदी है, पढ़ लेना, हिंदी इंस्टेंटली नहीं होगी, क्वेश्चन हिंदी में मिल जाएगा आपको। कुल मिला के है कि वन महोत्सव किस साल लगा। ये आरपीएससी का है, अभी क्वेश्चन पूछा गया था 2018 में और सेम क्वेश्चन एमपी वाले पहले पूछ चुके हैं और सेम क्वेश्चन इससे पहले भी 10 बार आ चुका है। कब शुरू किया गया? 1950। इन्होंने भी बावन दे रखा था, लेकिन इस बार गलती नहीं की क्योंकि पहले की चोट खाए हुए था। दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Van Mahotsav a tree planting festival was started 1950। Who started a festival of tree planting known as Van Mahotsav? ये था एमपी का एसीएफ जो 15 वाला लिखा है। किसने किया? के एम मुंशी ने। और डेट भी पूछी है, ये एमपी 14 वाला मैंने यहाँ पर 15 लिख रखा है, यहाँ 14 लिख रखा है, ये दोनों एक ही पेपर है। और यहाँ पर यह आंसर अपना 50 का है, 52 मैं गलत यहाँ लगा के आ गया था।
यहाँ पर बावन लगा के आ गया था, आपका आंसर है पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये है नागालैंड पीएससी टेक्निकल एग्जाम 2015। Forestry optional का मतलब जैसे आपके में Forestry एक सेक्शन जुड़ा हुआ है, कुछ एग्ज़ाम ऐसे होते हैं जहाँ एज ए ऑप्शनल उसे करवा लिया जाता है, जीएस का पेपर लेते हैं वो और दो ऑप्शनल रहते हैं, तो ऐसा Forestry ऑप्शनल का वहाँ पेपर रहता है। उन्होंने यहाँ 52 लिख दिया, in the occasion of celebrating started. अब भाई इन्होंने पूछा था कि दो हज़ार उन्नीस सौ बावन में पेड़ जो लगाने का जो त्यौहार है उसे किस, किस नाम से जानता है, जानते हैं, is known as. Answer जाएगा आपका वन महोत्सव। अब आप बोलोगे वन महोत्सव तो 50 में था, ये बावन में कैसे आ गया, ये तो 50 होना चाहिए। अब भाई देखो ऐसा है 1950 करेक्ट आंसर है, लेकिन अगर सामने वाला 1955 भी लिख दे और आपको क्वेश्चन पढ़ के समझ में आ गया कि ये वन महोत्सव के बारे में पूछ रहा है, तो आप क्या कर सकते हो? कुछ नहीं कर सकते हो, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, या तो वन महोत्सव लगाओ या क्वेश्चन छोड़ दो। तो वैसा है यहाँ, ये गलत लिखा है लेकिन भाई पूछा गया तो पूछा गया। तो कई बार क्वेश्चन ऐसे गड़बड़ होते हैं। अपने यहाँ एमपी में भी इस बार के पेपर में आया है, इन्हें पूछना था बायोडाइवर्सिटी एक्ट, लेकिन इन्होंने वो यूएन वाला सेंटेंस बीच में घुसेड़ दिया। उससे क्या हुआ कि वो पूरा जो क्वेश्चन का सेंस था वो बिल्कुल बदल चुका। सेंस इस टाइप का हो गया जैसे कि ये एक्ट इंडिया का नहीं है, एक्ट यूएन का है और इंडिया ने उसे अप्रूव किया है, ठीक है। तो क्वेश्चन शायद डिलीट भी हो जाए बाई चांस। ये रहा। Next question, in our country Van Mahotsav day is observe. अपने देश में ये वन महोत्सव का जो दिवस है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो फर्स्ट जुलाई। अब यहाँ पर वीक की बात कर दी जाए वन महोत्सव की तो कब होता है? फर्स्ट से सेवन जुलाई। ये अपना वीक वाला इशू आ गया। 52 में 1950 में वन महोत्सव एक मेजर इवेंट था, उसी टाइम पे फिर अपना संविधान लागू हो जाता है। 49 में चतुर्वेदी आए, 48 में 1948 में सेंट्रल बोर्ड ऑफ Forestry आया। ये चार इवेंट हो गए अपने। अब आता है बावन का टाइम। 52 में आती है अपनी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी। ये सेकंड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है। पिछले साल के क्लास में थोड़ा डाउट है क्योंकि अभी तक जो हम लोग एकेडमिक्स में पढ़ रहे थे, क्योंकि देखो मेरा भी नॉलेज कहाँ से होगा, जो बुक्स अवेलेबल है, जो एकेडमिक्स में सीखते हैं उसी बेसिस पे है। तो पहले हम लोग ये पढ़ के चलते थे कि फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी अपनी कब की है, मैं इसमें डिस्कस करता हूँ।
फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी अपनी 1894 में। Second national second forest policy आई अपनी 1952 में और थर्ड फॉरेस्ट पॉलिसी आई अपनी 1888 में। यह लास्ट फॉरेस्ट पॉलिसी अभी यही है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पॉलिसी। पहले का मेरा ज्ञान ये था कि इसको हम बोल देते हैं फॉरेस्ट पॉलिसी और इसको, इसे बोला जाता था फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी और इसे सेकंड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी। तो मैं यही आपको समझाता था। ये पिछले साल की क्लास में ये फॉल्ट है। अब क्योंकि फर्स्ट सेकंड ये चल रहा था, लेकिन फिर वही है, जितना आप उसमें डीप जाते हो और एक्सप्लोर करते हो और फाइनली जो गवर्नमेंट रिसोर्सेस हैं उनसे ये अप्रूव लगभग मिल गया कि मैं, हम लोग गलत थे। आप इसे फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी या फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी बोल सकते हो। आप इसे क्या बोल सकते हो? First national forest policy. तो जो अपनी 52 की पॉलिसी है उसे क्या बोलेंगे हम लोग? Second national forest policy. और जो अपनी इसके बाद आई है उसे हम लोग बोलेंगे थर्ड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी। जब ये सेकंड नेशनल पॉलिसी आती है तो एक टाइप से देश के आज़ाद होने के बाद पहली बार आ रही है। तो अब हमें पता है कि हमारी देश की ज़रूरतें क्या है, तो पॉलिसी के गोल जो होंगे वो हम लोग उस हिसाब से डिसाइड करेंगे। तो ये पॉलिसी बोलती है कि देश का जो इकोसिस्टम है उसे बचाए रखने के लिए, इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए अपने देश के एक तिहाई हिस्से को, one third, one third area पे फॉरेस्ट होना चाहिए। तो इस टाइप से एक टारगेट फिक्स हो गया 33% के इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए हमें 33% एरिया जो है जियोग्राफिकल एरिया उसे फॉरेस्ट कवर के अंडर करना है। फॉरेस्ट कवर यानी कि वो एरिया जिसके ऊपर पेड़ हों। ऐसा नहीं, फॉरेस्ट एरिया का तो मतलब ऐसा भी एरिया हो सकता है जो खाली पड़ा हो लेकिन रिकॉर्ड में फॉरेस्ट एरिया बोल गया हो। कवर का मतलब जिसके ऊपर पेड़ों ने कवर कर दिया हो। अभी इतनी सेंस लेके चलोगे आप। तो ये फॉरेस्ट कवर होना चाहिए 33% पे। उसमें भी इनने सब कैटेगराइज करा कि जो पहाड़ी एरिया है, हिली क्षेत्र है, वहाँ पर कम से कम 60% होना चाहिए।
क्यों? क्योंकि पहाड़ी एरिया के साथ दिक्कत यह है कि वहाँ सॉइल इरोजन के साथ जो इशू है वो ज़्यादा है, और प्लेन में हम लोग ये मान सकते हैं कि इसे 20% के आसपास हो तो चलेगा। फॉर एग्जांपल जैसे पंजाब है, अगर वहाँ पर 20% वो अचीव कर लेते हैं मोर देन इनफ है। लेकिन अगर हिमाचल है, उत्तराखंड है, वो 20% से नहीं चल सकते, वो 20% वही पूरा 80-90% तो उनका प्लेन वो हिली एरिया है, वो ओपन कर देंगे तो सॉइल इरोजन हो जाएगा। तो पहाड़ों के लिए 60% और प्लेन के लिए 20% का टारगेट रखा और पूरे देश के लिए 33% का टारगेट दे दिया गया। यही टारगेट जब अगली फॉरेस्ट पॉलिसी आएगी तो उसमें टारगेट तो सेम रहेगा 33%, लेकिन ये जो 60% वाला इशू है हिल के लिए उसे 66 कर दिया गया और ये प्लान के लिए 20 अभी भी रहा। तो ये जो डिफरेंस आया है इस डिफरेंस को ध्यान दें, यानी कि ये बोला कि देश के एक तिहाई हिस्से में फॉरेस्ट होना चाहिए और अगर देश का वो हिस्सा जो पहाड़ीला है उसके दो तिहाई हिस्से में फॉरेस्ट होना चाहिए और प्लेन में एक टाइप से 20% मतलब वन बाय फाइव, एक बटे पाँच हिस्से में फॉरेस्ट होना चाहिए। ये अपनी सेकेंड फॉरेस्ट पॉलिसी का इशू है और ये 52 की पॉलिसी है। 52 में एक काम और हुआ। अभी भी देखो ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर एक डिपार्टमेंट ही है और डिपार्टमेंट ने पहला काम तो पॉलिसी लेके आ गया और उसी टाइम पे इन्हें ये समझ में आया कि फॉरेस्ट के लिए तो हमने सेंट्रल लेवल पे एक बोर्ड का गठन कर दिया, लेकिन वाइल्ड लाइफ के लिए तो अभी कुछ है ही नहीं। तो ये क्या करते हैं, वाइल्ड लाइफ के लिए भी एक बोर्ड बनाते हैं, उसका नाम रखते हैं Indian board of wild life. कब बनता है? 52 में, या रट्टा मार लो, दोनों ही पूछे जा चुके हैं। ये भी पूछा गया है, ये भी पूछा गया है, ये भी पूछे गए हैं और ये कोई भी ऐसा नहीं है कि दो दो बार पूछे गए हैं, 10 बार, 15 बार, 20 बार, ऐसी चीज़ें चल रही हैं इनकी। आपको जब क्वेश्चन मिलेंगे तो आप खुद भी इन्हें एनालाइज कर सकते हैं। Indian board of forestry उस टाइम पे क्योंकि ये बोर्ड भले ही बना दिया गया लेकिन इसको कोई एक्ट के थ्रू तो ऐसा तो कुछ था नहीं, तो इसका जो चेयरमैन है उसे बना दिया गया मिनिस्टर ऑफ जो एग्रीकल्चर का था वही इसका मेन आदमी है, तो उसी को इसका चेयरमैन बना दिया गया। इस टाइप से ये बोर्ड का काम चलने लगा। ये भी बोर्ड क्या है, एक टाइप से एडवाइजरी है कि भाई एडवाइस दे देंगे कि हमें ये करना होगा। क्यों? क्योंकि इसमें बोर्ड में मिनिस्टर भी बैठा हुआ है, जो बकाया के बोर्ड के मेंबर हैं वो भी फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ के सेक्टर के हायर ऑफिशियल्स ही हैं। कुछ एनओसी मीन्स बोल सकते हैं कि कुछ एक्सपीरियंस वाले पर्सन भी है, लेकिन मेजोरिटी जो है वो ऑफिशियल्स ही है। तो ये जो बोल रहा है एक टाइप से एडवाइस ही दे रहे हैं जो अदर एक्चुअल बॉडीज हैं उन्हें, क्योंकि इसका लीगल स्टेटस नहीं है। ये एक बड़ी समस्या थी कि ये बोर्ड का कोई लीगलिटी नहीं थी। बस इतना बोल सकते हो कि इसमें वही लोग थे जो कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट के लोग हैं, तो बोर्ड में जो डिसीजन हो गए वो डिपार्टमेंट के थ्रू अप्लाई कर लेते थे। ये धीरे धीरे इसके साथ लीगलिटी की इशू समस्याएं आ गई। जब कोई लीगल नहीं है तो कोई गवर्नमेंट इस बोर्ड का गठन कर रही है, कोई नहीं कर रही। किसी के पाँच पाँच साल हो गए इस बोर्ड का कोई हवा ही नहीं है, कब मीटिंग होगी नहीं होगी कुछ वही रेगुलेशन नहीं है। इसलिए बाद में 2002-3 के आसपास, तीन में जब अटल जी की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने इस बोर्ड को ख़त्म करके इसकी जगह एक नया बोर्ड लेके आए। Indian board of wild life था, उसको नाम कर दिया गया है national board of wild life. कब बना? 2003 में national board of wild life. इसका चेयरमैन जो है वो मिनिस्टर था एग्रीकल्चर का। बाद में जब Forestry की मिनिस्ट्री बन गई 1985 में, तो इसका जो मिनिस्टर था उसकी जगह फिर Forestry का मिनिस्टर बैठने लगा इस बोर्ड का मेंबर बन के, चेयरमैन बन के। लेकिन जब ये बोर्ड का गठन किया गया तो इसका जो चेयरमैन है वो पीएम को बना दिया गया। और अब ये बोर्ड जो है आगे जाके हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, इस बोर्ड को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर पावर लेकर के बनाया गया, तो इसे एक स्टैट्यूटरी दर्जा दे दिया गया। मतलब अब ये कानूनी बोर्ड हो गया। अभी भी एडवाइजरी है लेकिन अब ये कानूनी है। कानूनी है तो उसमें ये फिक्स आ जाएगा कि बोर्ड में कौन-कौन मेंबर होंगे, कब कब मीटिंग होगी, मीटिंग के डिसीजन को कैसे एग्जीक्यूट किया जाएगा, इसकी स्ट्रक्चर क्या होगी, सेक्रेटरी पोजीशन क्या होगी, वर्क कैसे करेंगे और ये स्टेट को किस मुद्दे पर गाइड कर सकते हैं, इस बोर्ड की ताकतें क्या होंगी, फंक्शन क्या होंगे, वो सारी चीज़ें डिटेल में होती हैं, जबकि वो पहले नहीं थी। तो अब ये इफेक्टिव ज़्यादा हो गया। आगे इस पर क्वेश्चन आएंगे बोर्ड पे, तब करेंगे। 52 के बाद Forestry की फील्ड का एक मेजर इवेंट होता है, इंटरनेशनल लेवल की एक कॉन्फ्रेंस होती है देहरादून में, 1954 देहरादून। फोर्थ कॉन्फ्रेंस होती है वर्ल्ड Forestry कांग्रेस की।
इसकी पहली कांग्रेस कब हुई थी? 26 में, कहाँ? रोम, इटली में, इसे देख चुके थे। थर्ड हुई थी हेंसकी, हेलसिंकी फिनलैंड में, इसे भी हम लोग पढ़ चुके थे, थर्ड पूछी गई है क्वेश्चन में। फोर्थ अपने लिए इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि देहरादून में हुई थी। इसके बाद इंडिया में इसकी कोई अभी तक कॉन्फ्रेंस हुई नहीं है। रिसेंटली जो कॉन्फ्रेंस है वो साउथ कोरिया में हुई है, क्योंकि छः साल बाद हो रही है तो अब होगी 26 में, तो अभी हाल फिलहाल में जो है वो साउथ कोरिया में हुई है पिछले साल फिफ्टींथ नंबर की। तो बस ये याद रख लो कि इक्कीसवीं जो 21 में है वो साउथ कोरिया में ये ख़त्म हो, सिक्स ईयर बाद है। आपको ये भी बताया गया था कि एफ ए ओ जो है, आजकल ये एफ ए ओ की अम्ब्रेला के अंडर हो रही है, एफ ए ओ ही इसको ऑर्गेनाइज करवाता है और एफ ए ओ अन्न सिल्वा के नाम से एक मैगजीन भी निकालता है। एफ ए ओ की लोकेशन कहाँ है? रोम, इटली में। कब बना था? 45 में। ये पिछली क्लास में हम लोग देख चुके थे। 57 में नेशनल पार्क जो था हेली, उसका नाम बदल के कॉर्बेट कर दिया गया, इसके बारे में भी बता दिया गया था। 36 में 1936 में ये बना था। जो हेली है वो उस टाइम पे उत्तर प्रदेश यानी कि यूनाइटेड प्रोविंस, उस टाइम पे यूनाइटेड संयुक्त उत्तर प्रदेश, संयुक्त तो कुछ नाम बोला जाता था। यूपी के उस टाइम पे ये गवर्नर हुआ करते थे। देश आज़ाद हो गया तो क्यों इनको खचोरेंगे, तो हम लोगों ने कॉर्बेट के नाम पे, जिन्होंने ये पूरा मुद्दा उठाया था, उनके नाम पे कर दिया। सत्तावन से पहले जब देश आज़ाद हुआ था तो उस टाइम पे भी इनका नाम हटा दिया गया था। उस टाइम पे इसका नाम जो है वो रामगंगा कर दिया गया था बीच में, लेकिन वो ज़्यादा नहीं रहा, जैसे एक दो साल के लिए रहा। बाद में फिर हम लोग फाइनली कॉर्बेट पे आ गए। 1960 में एक एक्ट पास हुआ था, prevention of cruelty of cruelty to animal. जानवरों के प्रति जो क्रूअल्टी है, बैर भाव है, उल्टा सीधा उन्हें ट्रीट कर देते हैं, मार देते हैं, कूट देते हैं, उसके अगेंस्ट वो ऐसा ना हो, उसके प्रति ये लॉ आया। ये जो क्रूअल्टी एक्ट है, आपको पता होगा कि कई बार सेंट्रल लेवल पे गाइडलाइन आती है कि चिड़ियाघर में एक स्पेस है, इस स्पेस से ज़्यादा आप जानवर नहीं रख सकते। अगर आप घर में केज में कोई एनिमल है तो उसको एक एनिमल की बॉडी साइज़ के हिसाब से कितने रेशियो में उसका केज होना चाहिए। आपने ये से कई बार ये नॉन वेज वालों का इशू उठता है, जैसे एक कम्युनिटी है तो वो ओपन में जाके है, जैसे जो मीट कारोबारी हैं वो रोड पर खुले में जानवरों को मार काट रहे होते हैं, ब्लड जो है सीधा ऐसे रोड पर फैल रखा होता है, नालियों में जा रहा होता है।
तो यहाँ पर इस इस बोर्ड के थ्रू जो बोर्ड बना है वो रेगुलेट करता है कि आप एनिमल को कैसे किल करेंगे। अगर आपका बिजनेस है तो उसमें भी किलिंग के उनने मेथड दिए हैं कि आप इस हिसाब से किल करेंगे कि उन्हें कम से कम पेन हो। अगर आप उन्हें केज में रख रहे हैं, जैसे मुर्गियों का एक छोटा सा केज होता है उसमें 20-50 भर दी जाती हैं, तो उसके लिए जो गाइडलाइन है वो सब की सब जो अथॉरिटी निकालती है वो इसी एक्ट के थ्रू निकालती है। आपने किसी एनिमल को डंडा मार दिया और आपको जेल हो गई, मीन्स दो चार दिन, तो ये सारे जो काम चलते हैं। जैसे भोपाल का आपको याद होगा, भोपाल में कोई था जो एक जो कुत्ता है, स्ट्रीट डॉग है, उससे उठा करके तालाब में, अपना जो बड़ा तालाब है उसमें फेंक देते हैं। तो उनके ऊपर जो केस लगाया गया था वो भी सब के सब ये एनिमल क्रुएल्टी के वाले लगाए जाएंगे, इसी के अंडर लगाए जाएंगे। अब इसके बाद 60 के बाद स्टोरी आती है अपनी 65 में। 65 में तीन चार मेजर इवेंट होते हैं। पहला मुद्दा आता है ग्रीन रिवॉल्यूशन। ग्रीन रिवॉल्यूशन की शुरुआत होती है एम एस स्वामीनाथन उस टाइम की जो रिसर्च वाली जो टॉप लेवल की जो पर्सन है उनमें रहते हैं। उस टाइम पे ग्रीन रिवॉल्यूशन का जो बेसिक पर्पज़ होता है कि हाई यील्ड वैरायटी लो, फर्टिलाइज़र लो, पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड लो, इन तीनों को इनपुट के रूप में कंसीडर करो। अब यहाँ से जो प्रोडक्शन होगा उसको सही से मेंटेन करने के लिए उसी टाइम पे फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है, नाफेड है, बहुत सारे कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन खड़े किए जाते हैं। तो ये इस टाइप का जो रिवॉल्यूशन है फूड वाला वो 65 में शुरू होता है। 65 में एक बात और की जाती है कि हम लोग ये ग्रीन रिवॉल्यूशन या हरित क्रांति की शुरुआत कर रहे हैं और 10 साल बाद यानी कि 75 में, 1975 में ये जो हरित क्रांति है उसका देश पे क्या प्रभाव पड़ा, इम्पैक्ट पड़ा, उसको हम एनालाइज करेंगे। इस टाइप से पैंसठ में हरित क्रांति चल रही होती है एग्रीकल्चर के फील्ड में। उसी टाइम पे Forestry के फील्ड में F A O, food and research organisation, वो डाटा कलेक्ट कर रहा होता है कि क्योंकि पूरी दुनिया में ग्लोबल लेवल पे फूड की क्राइसिस चल रही होती है, वियतनाम वार का इशू चल रहा होता है, तो शॉर्टेज का इशू है, तो लगभग ऑलमोस्ट हर कंट्री अपने यहाँ से डिफॉरेस्टेशन करने में लगा था। फॉरेस्ट को काटो, खेतीबाड़ी करो, फॉरेस्ट काटो, खेतीबाड़ी करो। तो एफ ए ओ क्या कर रहा था कि ग्लोबल लेवल पे एक रिपोर्ट बनाना स्टार्ट कर रहा था। जैसे अपना दो साल वाली अपनी जो रिपोर्ट आती है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की, उसी टाइप की एफ ए ओ की आती है global, global state of forest report, world state of forest report.
इसका और उस रिपोर्ट का एक कोऑर्डिनेशन चलता है। कोऑर्डिनेशन कैसा? जैसे अपनी ये रिपोर्ट आई है 2021 में फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की, तो एफ ए ओ की आएगी 2022 में और वो इसकी रिपोर्ट को यूज करेंगे। फिर अपनी रिपोर्ट आएगी 23 में, तो इनकी आएगी 24 में। तो ऐसे पूरे ग्लोबल लेवल की जो एजेंसीज हैं वो ऐसे बट रखी हैं। एफ ए ओ पूरे ग्लोबल लेवल पे इस टाइप की इंस्टीट्यूशन डाटा रिकॉर्ड करने के लिए क्या कर रहेगा? जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके पास तो Forestry के फील्ड में एक जो डाटा गैदरिंग के लिए कोई ना कोई छोटी मोटी संस्थाएँ हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे कंट्री थे जिनके पास Forestry के फील्ड से रिलेटेड डाटा को कलेक्ट करना कोई इंस्टीट्यूशन ही नहीं है। तो एफ ए ओ क्या करता है, वर्ल्ड बैंक के साथ UNDP, United Nation Development Programme और एफ ए ओ, ये दोनों मिलते हैं। वर्ल्ड बैंक वाले ने पैसा ऐसा दे देते हैं, ये जाते हैं हर स्टेट की गवर्नमेंट के पास। हर स्टेट मीन्स जैसे इंडियन स्टेट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास आते हैं और बोलते हैं कि देखो भाई हमें ग्लोबल लेवल पे ये काम करना है पूरे फॉरेस्ट का कि क्या चल रहा है उसको हम एक्चुअल देख सकें। आपके यहाँ Forestry से रिलेटेड कोई एजेंसी नहीं है, बस आप जगह दे दो, पोस्टिंग वगैरह आप कर लेना, पैसे हम लगा देंगे, बिल्डिंग बनाने का खर्चा हम दे देंगे, अपने यहाँ एक संस्था खड़ी कर लो। इसका तुम्हें ये फ़ायदा है कि तुम्हारे लिए भी डाटा मिलता रहेगा और हमें भी अपनी रिपोर्ट बनानी है उसमें थोड़ा बहुत मिलता रहेगा। तो इस टाइप से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एफ ए ओ और यूएनडीपी ये तीनों लोग मिला करके देहरादून में एफआरआई का जो कैंपस है, ये सारे के सारे वो जो एफआरआई का कैंपस है, ये जो एफआरआई बनी है वो तो सपोज बनी है यहाँ, यहाँ इग्नफा है, यहाँ रेंजर कॉलेज है, यहाँ पर पुराना स्कूल है, यहाँ आईसीएफआरई है। ये न्यू फॉरेस्ट, एक बार पूछा गया है किसी एग्जाम में कि न्यू फॉरेस्ट क्या है, कहाँ पर है, तो इन्होंने क्या है इसका एक बड़े एरिया में प्लांटेशन कर दी है और उसका नाम रख दिया है न्यू फॉरेस्ट। और इसी में पीछे का जो है ये चौक जो है इसे बोलते हैं शायद ओएनजीसी चौक, ऐसा कुछ नाम है उसका। यहाँ पर इन्होंने इसी का एक एरिया कट किया और यहाँ पर एक बिल्डिंग खड़ी कर दी जिसे बोलते हैं फॉरेस्ट, ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया। तो अब जब Forestry का इतना काम यहाँ हो रहा है तो ये क्या करेंगे, एफआरआई वालों से बोल देंगे कोई कमरा खाली है क्या, उस कमरे के ऊपर एक बोर्ड लगा देंगे। क्या लगाएँगे, पिसफल। तो इस टाइप से उन्नीस सौ पैंसठ, सिक्सटी फाइव कहीं लिखा है मैंने, इसमें नहीं लिखा है, यहाँ लिखो नाइनटी सिक्सटी फाइव लिख लो। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में ये देहरादून में एक संस्था की स्थापना करते हैं जिसे बोला जाता है पिसफर।
प्री इन्वेस्टमेंट, इन्वेंट्री नहीं है ये, इन्वेस्टमेंट है, पैसे को लगाना, इन्वेस्ट करना। तो ये है pre investment survey of forest report. एक सेंटर बनाया जाता है। यूजुअली हम बोल सकते हैं कि इसे एफआरआई की बिल्डिंग के ही अंदर किसी कमरे में बना दिया गया होगा। एक कमरा है, उसके अंदर चार टेबलें डाल दी, दो लोगों को बिठा दिया और बोर्ड पर लिख दिया पिस्फर। ये करती क्या थी संस्था पैंसठ में, पैंसठ से जब ये काम करना शुरू करती कि नेशनल लेवल पे अब इसमें जो बैठे लोग हैं पूरे फॉरेस्ट का डाटा कलेक्ट करेंगे, क्योंकि उस टाइम पे कोई सर्वे अर्वे का काम नहीं होता था। तो ये लोग जैसे अपने यहाँ जो सर्वे देखो, यहाँ भोपाल ये देहरादून में ही क्यों बनाई गई है, क्योंकि सर्वे जो है इंडियन सर्वे संस्था है, इंडियन सर्वे, वो कहाँ है, वो भी देहरादून में है। तो वो सर्वे वालों से इन्हें पूरे देश का डाटा आसानी से मिल जाता था। तो उन्हीं के पड़ोस में रहेंगे तो डाटा मिल जाएगा। कौन सा इनके पास सुपर कंप्यूटर था या पेन ड्राइव से वो दे देते थे। उस टाइम पे तो ऐसा सिस्टम था नहीं, तो डाटा ले जाना, ट्रांसपोर्टेशन, ये भी एक समस्या है। तो सर्वे जो है वो देहरादून में ही है, तो उनसे इन्हें डाटा मिल जाता था आराम से। तो ये ये निकाल सकते थे कि फॉरेस्ट कितना कितना एरिया है जो फॉरेस्ट का है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास है, रेवेन्यू रिकॉर्ड में कितना एरिया डेंस फॉरेस्ट है, कितने पर फॉरेस्ट है, कितने पर नहीं है, कहाँ क्या कंडीशन है, ये सारी चीज़ें ये निकालते रहते थे। इसके इनके केस में केवल सबसे बड़ा इशू यहाँ पर प्री इन्वेस्टमेंट पे आता है। जब ऑप्शन आते हैं तो हम लोगों को लगता है ये तो इन्वेस्टमेंट बोल रहा है, इन्वेस्टमेंट मतलब पैसे लगा रहे हो। हो सकता है ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, प्री इन्वेंट्री हो सकता है। एक ऑप्शन में इन्वेंट्री लिखा होता है। इन्वेंट्री में क्या, आगे जब आप फॉरेस्ट मेंसुरेशन पढ़ोगे तो वहाँ एक इन्वेंट्री शब्द बहुत बार बार आएगा, तो वो शब्द यहाँ आ जाता है कि ये प्री इन्वेंट्री होगा, और आप इन्वेंट्री वाला लगा के आत्महत्या कर लेते हो एक क्वेश्चन से। तो ये बना दिया। अब आगे जो ग्रीन रिवॉल्यूशन की बात कर रहा था मैं 1965 की, तो अड़सठ में आपको पता है वार हो जाता है पाकिस्तान से। तो उस टाइम पे अपने साथ थोड़ी समस्याएं, एक तो पैंसठ की लड़ाई हो जाती है अपनी चाइना के साथ, फिर अड़सठ की सिक्सटी एट की आ जाती है। सिक्सटी एट में भी यही बवाल कुछ रहता है चाइना वाला। तो उस टाइम पे चीज़ें थोड़ी बिगड़ती हैं। तो इंदिरा गांधी जी को करना ये था कि पैंसठ के बाद दस साल के बाद पचहत्तर में ग्रीन रिवॉल्यूशन के ऊपर एक कमेटी बिठालनी थी, लेकिन इन्होंने पचहत्तर में ना बिठाल के ग्रीन रिवॉल्यूशन के पाँच साल बाद ही बिठाल दी। कब बना दी? 1970 में, 1970 में एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था national commission on agriculture, NCA।
ये एनसीए जो बनाया गया ये 1976 में एक रिपोर्ट सबमिट करता है। आगे इन चीज़ों पर भी हम बात करेंगे। 76 में जब ये रिपोर्ट देगा, उस रिपोर्ट में ये बोलेगा, क्योंकि एग्रीकल्चर की है तो पूरा एरिया का ब्रॉड स्पेक्ट्रम में ये डिस्कस करेंगे, तो वहाँ पर ये Forestry के ऊपर भी एक पूरा सेक्शन लेके चलते हैं और उस रिपोर्ट में ये बताते हैं कि हमारे पास Forestry से ज़्यादा कुछ है नहीं, हमें यहाँ और बेहतर काम करने की ज़रूरत है। और ये तुमने एक छोटी सी चिल्लर सा एक कमरा खोल रखा है, इनको भाई कुछ पैसे दे दो, इनकी एक बड़ी सी बिल्डिंग दे दो, जिससे ये और बेहतर काम कर सकें और डाटा अच्छे से कलेक्ट कर सकें। तो उस रिपोर्ट के आधार पर, अब क्योंकि रिपोर्ट आई 76 में, 77 में इंदिरा गांधी जी की नौकरी चली गई, वापस सत्ता में आती हैं 80 में, तीन साल में जनता गवर्नमेंट रहती है उस टाइम पे, तो 80 में आएंगी तो तैसी जैसी ही पावर में आई इन्होंने फटाक से दे दनादन दे दनादन काम करना शुरू कर दिया। तो 81 में ये जो एफ आर ये है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है, इसे बनाया जाता है। कब बनाया जाता है इसे? 81 में। ध्यान रखें ये 81 है, 82 नहीं है, ये 81 में बनाया जाता है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया पूछा जाता है कि ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ है? देहरादून। कब बनाई गई? 81 में। किसकी रिकमेंडेशन पे बनाई गई? नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की जो रिपोर्ट है या इस कमीशन की रिकमेंडेशन के बेसिस पे। ये संस्था इससे पहले क्या किस नाम से जानी जाती थी? पिस्फर के नाम से। पिस्फर कब बना? 1965 में। बनाने में कौन रोल था? F A O, U N D P और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये तीन लोग थे। पैंसठ के बाद जब पिस्फर बन गया, उसके बाद आगे बढ़ती है स्टोरी, तो अपनी स्टोरी आती है 68 पे। 68 में दो बड़े इवेंट होते हैं। पहला इवेंट होता है चैंपियन एंड सेथ का फॉरेस्ट क्लासिफिकेशन। ऐसा नहीं है कि चैंपियन एंड सेथ ने ये क्लासिफिकेशन पहली बार दिया हो, इससे पहले भी क्लासिफिकेशन बहुत सारे आ चुके हैं, लगभग शायद 17-18 के आसपास क्लासिफिकेशन है। कोई किसी बेसिस पे कर रहा है, कोई किसी बेसिस पे कर रहा है, बट ये है कि इनका क्लासिफिकेशन जो है काफ़ी ब्रॉड था। इन्होंने अपने जो इंडियन फॉरेस्ट है उसको पांच ग्रुप में डिवाइड किया, यानी कि एक टाइप से पांच टोकरियां बांधी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच ऐसी बकेट बना दी। इसके अंदर सात टाइप के फॉरेस्ट को रखा, इसके अंदर तीन है, इसके अंदर तीन है, इसके अंदर एक है, इसके अंदर दो है, तीन, तीन, छः, तीन, तीन को नौ, दस और एक सोलह। तो इस टाइप से पांच ग्रुप फाइव ग्रुप्स और सिक्सटीन टाइप्स। तो इन्होंने इंडियन फॉरेस्ट को सोलह टाइप्स में क्लासीफाई कर दिया। ये काफ़ी ब्रॉड था, उस टाइम पे बहुत अच्छा क्लासिफिकेशन था। तो ये आया, कब आया? 1968 में। अब इससे रिलेटेड एक इशू और है, ये जो लंगोटिया भाई है चैंपियन एंड सेठ, इन्होंने भी ये 68 का क्लासिफिकेशन एकदम नहीं दे दिया। ये शायद है 63 के आसपास इनका काम शुरू हुआ। इसमें इन लोगों ने इंडिपेंडेंटली रिसर्च पेपर पब्लिश किए। फिर जैसे तुमने भी कुछ काम किया, किसी और ने भी काम किया, फिर दो तुम्हारे रिसर्च पेपर उसको मिले, उसके तुम्हारे मिले, कौन से वो तो है नहीं, न्यूज़पेपर में पब्लिश हो गया, या आज के टाइम की मैगजीन है, एक ने पब्लिश किया सभी जगह फैल गया, टाइम लगता था पहुंचने में। तो जब ये दोनों एक दूसरे के रिसर्च को देखते हैं तो फिर लगता है भाई तुम भी उसी में कर रहे हैं, हम लोग और मिल के बेहतर कर सकते हैं। तो ये लोग वापस आते हैं और जॉइंटली एक रिसर्च पेपर या बुक पब्लिश करते हैं 1965 में। तो कुछ जगह आपको ये लिखा मिलेगा कि चैंपियन सेथ का जो क्लासिफिकेशन है वो कब आया, 1965 में। अगर कोई ऐसा बोल रहा है तो वो भी गलत नहीं है। 65 में इन्होंने दिया। जब आप 65 में दोगे वो प्रॉपर वे में पूरे देश में पब्लिश होगा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास जाएगा। तो फिर डिपार्टमेंट के जो पर्सन है वो क्या देखेंगे, तुमने सारे जहाँ के बारे में क्या लिखा है हमें मतलब नहीं है, इसमें हमारा वाला फॉरेस्ट कहाँ है जिसकी मैं जो नौकरी खा रहा हूँ। तो कहने का मतलब है पैंसठ के एक्ट में कमियाँ निकलेंगी। देश के कुछ फॉरेस्ट थे जो इसमें कवर थे, कुछ नहीं थे, किसी का प्रॉपर डिस्क्रिप्शन नहीं है या उतना डिटेल में नहीं है या डिस्क्रिप्शन में एरर है या कोई फॉरेस्ट था जो छूट गया। तो तीन साल में इन्हें बहुत कुछ फीडबैक मिला। ये लोग वापस आते हैं और 68 में यही क्लासिफिकेशन अगेन पब्लिश्ड करते हैं और उसका नाम रहता है revised, revised classification of the forest, classification, ये revised classification of Indian forest, इस टाइटल से ये फिर से फॉरेस्ट क्लासिफिकेशन करते हैं। तो एक क्वेश्चन आता है कि इंडियन जो फॉरेस्ट हैं उनका क्लासिफिकेशन किसने दिया? चैंपियन एंड सेठ ने। कब दिया? 1968 में। क्वेश्चन आता है कि रिवाइज्ड फॉरेस्ट जो क्लासिफिकेशन है वो किसने दिया? <clears throat> तो अभी हाल फिलहाल में आप आंसर याद रखिए चैंपियन एंड सेठ, क्योंकि 68 का जो था वो रिवाइज्ड फॉरेस्ट क्लासिफिकेशन था, यही टाइटल था उसका।
आगे हम लोग जब नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर पढ़ेंगे तो वहाँ भी देखेंगे उन्होंने भी फॉरेस्ट की क्लासिफिकेशन को रिवाइज किया है। तो वो मुद्दे पे हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। अभी आप इतना समझो कि 68 में इन्होंने ये कर दिया। ये सारे इवेंट पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ये के सात है, किसके अंदर सात है, कितने सोलह, पाँच, इन पे जब हम लोग फॉरेस्ट टाइप्स आगे पढ़ेंगे कुछ घंटे बाद तो ये इन पे हज़ारों क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। हज़ार तो नहीं है लेकिन हाँ बीस पच्चीस क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। 68 में एक अनदर इवेंट और होता है। उस टाइम पे दिल्ली में कॉमनवेल्थ जो है, जैसे हम लोग कॉमनवेल्थ के गेम होता है वैसी कॉमनवेल्थ Forestry की एक कॉन्फ्रेंस होती है। ये नाइन कॉमन नाइन्थ नंबर की थी कॉमनवेल्थ Forestry कॉन्फ्रेंस। जैसे हम लोग जब एकेडमिक्स में, शायद है मुझे लगता है कि आप में से मेजोरिटी ने नहीं सुना होगा, जब हम एकेडमिक्स में थे तब हमारे एडवाइज़र ने बोला था कि तुम्हें अगर ज़्यादा पढ़ना है तो एक काम कर सकते हो, पैसा था नहीं तो बोला ऐसा कर सकते हो कि कॉमनवेल्थ वालों को अप्लाई कर दो, तुम्हें Forestry में कॉमनवेल्थ की स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो फर्स्ट टाइम ये कॉमनवेल्थ Forestry के बारे में एक बेसिक आइडिया मुझे मास्टर करने के बाद पता पड़ा कि हाँ ऐसा भी कुछ बवाल है दुनिया में एग्जिस्ट करता है। तो ये जो कॉमनवेल्थ Forestry थी उसकी कॉन्फ्रेंस नाइन्थ नंबर की हुई उस टाइम पे नई दिल्ली में। कब हो रही थी? 68 में। इस कॉमनवेल्थ में एक पर्सन आते हैं वेस्टॉबी, जैक वेस्टॉबी। ये जो जैक वेस्टॉबी हैं यहाँ पर आकर के अपनी स्पीच झाड़ देते हैं। उस स्पीच में मज़े मज़े में एक टर्म यूज़ करते हैं सोशल Forestry। मतलब मज़े मज़े में नहीं, ये बात तो करते हैं, उसमें सीरियस बात होती है। और ये बोलते हैं कि हमें सामाजिक वानिकी की तरफ जाना चाहिए। Forestry कॉन्फ्रेंस है तो पूरा इशू यही था कि फॉरेस्ट को कैसे बचाया जाए। तो उसमें ये यही मुद्दे को डिस्कस करते हैं कि हमें फॉरेस्ट या ट्री प्लांटेशन का जो वर्क है उसे पीपल, लोगों के पास पहुंचना चाहिए, जिससे Forestry पे प्रेशर कुछ रिड्यूस किया जा सके। उसके लिए एक टर्म यूज़ करते हैं सोशल Forestry, मतलब सोसाइटी की Forestry। ये कॉन्फ्रेंस कब हुई? 68 में। किसने, किसने दिया टर्म सोशल Forestry? जैक वेस्टोबी ने। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सोशल Forestry टर्म जो है वो किसने कहा, कॉइन्ड बाय, किसने दिया, गिवन बाय, किसने यूज किया, यूज्ड बाय, सब के सब आएंगे जैक वेस्टोबी। कब? कॉमनवेल्थ की कॉन्फ्रेंस में, नई दिल्ली में हुई 68 में। ठीक है, अब एक इशू और है, बस थोड़ा बहुत और लिख रखा है कि उस टाइम पे श्री राम के नाम से भगवान श्री राम थे एग्रीकल्चर मिनिस्टर, क्योंकि अभी भी ये Forestry जो है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का एक डिपार्टमेंट है, तो वो मिनिस्टर थे तो उन्होंने इसका उद्घाटन किया था। चलता रहेगा। समस्या ये है कि महाराष्ट्र पीएससी में, क्योंकि इससे पहले मुझे भी आइडिया नहीं था, Maharashtra forest service, Maharashtra PSC का जो फॉरेस्ट सर्विस है, ACF RFO का एग्ज़ाम, उसमें उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा कि देश में पहली बार सोशल Forestry टर्म किसने यूज़ किया, और उसका उनका ऑफिशियल आंसर था नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। तो इस मुद्दे को और देख लेते हैं। आपको पता है कि 70 में, 1970 में ग्रीन रिवॉल्यूशन के ऊपर इंदिरा गांधी जी आती हैं और 1970 में एक कमेटी या कमीशन का गठन कर दिया जाता है, नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर का। ये जो 70 में गठन किया गया, ये कमीशन अपनी 76 में एक रिपोर्ट सबमिट करता है। इस रिपोर्ट में वो तीन चार ऐसे इवेंट हैं, मेजर इवेंट है, जिन्हें बोलता है, जिन्हें अपने मतलब के हैं। पहला है, एक तो इसमें यह बोला जाता है कि Forestry सेक्टर का तुम्हारे पास डाटा सही से नहीं है, कोई संस्था सही से खड़ी करो। एक काम कर सकते हो, जो पिस्पर के नाम से वो एक तुमने झोला छाप संस्था बना रखी है, उसे पैसे दो भाई, सही से एक बिल्डिंग दो, मतलब निगेटिव में नहीं लेना उसे। कहने का मतलब एक छोटा सा तुमने एक इंस्टीट्यूशन बना रखा है, उसे फंड दो और एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन लेके आइए जिससे डाटा सही से आ सके, क्योंकि उसको फंड है नहीं, कहाँ से काम करें, चार लोग कितना काम करेंगे। एक तो वो मुद्दा आता है। दूसरा ये, ये बोलती है कि सोशल Forestry जो है उसे हमें प्रमोट करना चाहिए। ये कमीशन की रिपोर्ट में सोशल Forestry को प्रमोट करने की बात की जाती है। तो टर्म इन्होंने भी सोशल Forestry टर्म यूज कर दिया। अब भाई ये कॉमनवेल्थ में हुआ था तो ये कोई ब्रिटेन फ्रांस में थोड़ी हो रहा था, ये भी न्यू दिल्ली में ही हो रहा था ना। तो अगर किसी कोई बोल रहा है आपसे कि देश में पहली बार सोशल Forestry टर्म किसने यूज किया या कब यूज किया गया देश में, तो आप इसे लगा सकते हो, क्योंकि ये भी 68 भी देश के अंदर ही है, न्यू दिल्ली भाई, अंडमान निकोबार उधर अंटार्कटिका पे नहीं है। लेकिन क्योंकि उसमें भाई ये दे रखा है तो और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, तो एक सोशल Forestry पे मुद्दे पे यहाँ ये नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर ये बोलती है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। The term social Forestry was coined by, who coined the term social Forestry in ninth Commonwealth Forestry Conference. ये ध्यान रखना, ये कॉमनवेल्थ है, वहाँ पर World Forestry Congress, World Agro Forestry Congress, International Congress, ऐसे दूसरे उल्टे सीधे नाम लिखे रहते हैं। कॉमनवेल्थ की थी बॉडी, ना कि अदर की। यहाँ पर आपको मैंने, यहाँ पर कई बार लोग किया मुंशी लगा के आ जाते हैं। मुद्दा ये हो जाता है कि क्या मुंशी इतनी बार पढ़ा होता है कि ऑप्शन में सीधा सीधा क्या मुंशी दिखते हैं, बोला बस मस्त है, मिल गया, चलो आगे। तो आपको जैक वेस्टोबी तक भाई गम खा जाना है। The term social forestry coined by Westoby in the Commonwealth Forestry Congress held in Delhi in the year कब हुई? 68 में। The first time the social forestry term was used by, ये राजस्थान वालों ने पूछ लिया, अभी आया था 21 में। ये 18 का एग्ज़ाम है, मतलब एग्ज़ाम का नाम 18 का है, लेकिन ये हुआ था आपका शायद 25 फरवरी के आसपास हुआ था 2021 में। Term social forestry was first time used in India. First time देश में सोशल Forestry टर्म कब यूज किया गया? अब आपको पता है कि कॉमनवेल्थ में हुआ है तो ये हुआ अपना 1968 में, लेकिन भाई ऑप्शन ही नहीं है। एक 66 है, एक 76 है, 86 और 96 है। अब कर लो क्या करोगे। ये बीएचयू वालों ने क्वेश्चन ऐसा पूछा और दो बार पूछ चुके हैं ये, उसमें भी मिलेगा आपको महाराष्ट्र वाली में सेम क्वेश्चन। तो अपने पास मजबूरी हो जाती है कि यहाँ 76 लगा दो। क्यों? क्योंकि भाई उसकी रिपोर्ट आई थी नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की, और कोई यहाँ मुद्दा ऐसा है नहीं कि हम लोग उसको पीछे पड़े रहे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एमपी में ऐसा क्वेश्चन आए तो डिलीट करवा दो कि भाई ऑप्शन तो इसमें है ही नहीं, या नियरेस्ट आंसर 66 है, जो भी हो 68 आंसर है, इसमें अपने फिट नहीं बैठते हैं। Social forestry in India was first emphasize in the report of, social forestry का इंडिया में first emphasize in the report, ये क्वेश्चन है आईसीआर का, अच्छा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन देखो, जैक वेस्टोबी जैसे सपोज ये ऐसा मान लो, मैं अभी आपसे बोल देता हूँ मजाक मजाक में कि इस बार की जो पीएससी है उसका कट ऑफ 290 जाएगा, और कोई इंसिडेंटली वो 290 आ जाता है। तो कल कोई प्रिडिक्ट करे कि भाई एमपी के कट ऑफ का सबसे सही डाटा किसने दिया, तो आप बोल दो अनूप सर ने दे दिया, सबसे पहले इन्हीं ने दिया था, पेपर होने से पहले दे दिया था और बिल्कुल एक्यूरेट दिया था। तो ये चीज़ें मजाक हो जाती हैं। तो वैसे ही इसके साथ है सोशल Forestry भले ही वेस्टोबी ने दे दिया, लेकिन एक्चुअल में लाइमलाइट में कब आया, जब अपनी नेशनल कमीशन जो है एग्रीकल्चर पे वो उस रिपोर्ट बनाता है और उसको प्रमोट करने की बोलता है और गवर्नमेंट उस रिपोर्ट को सीरियस लेके आगे बढ़ती है। तो ये कब आया? नेशनल कमीशन एग्रीकल्चर में।
इसलिए इस वजह से हम लोग देश में पहली बार यूज हुआ तो जो नेशनल 76 की जो डेट है उसे इसलिए उसका एक आंसर मान के चल रहे हैं। Social forestry was started in by, social forestry किसने स्टार्टेड किया? तो आंसर अपना NCA national commission on agriculture, ये इसलिए इसका आंसर आ जाता है। What does NCA stand for, इसका मतलब क्या है एनसीए का? National commission on agriculture was constituted, stabilise, मतलब ये स्लैश का मतलब है ऐसे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, चार जगह देने से अच्छा है। कोई बोलेगा क्रिएटेड, कोई कंस्टिट्यूटेड, कोई स्टेबलाइज, ऐसा है स्लैश डाल के सब टर्मिनोलॉजी डाल दो जिससे आपको याद रह जाए कि हाँ ऐसे ऐसे आते हैं, बस फतक खत्म। कब बनी? सत्तर में। National commission on agriculture emphasise agri forestry education under the following five year plan. किस फाइव ईयर प्लान में आए? तो भाई ये सेवेंथ फाइव ईयर प्लान में हमने इस पर एम्फेसाइज किया था, बस ख़त्म काम, इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं। सेवेंटी सिक्स की रिपोर्ट है, एक खाली पीली के क्वेश्चन चलते रहेंगे अपने एग्रो के। अब आता है सत्तर का ज़माना, क्योंकि हम लोग पिसफर से शुरू हुए थे और सोशल Forestry जो टर्म है उसकी बात कर रहे थे, और सोशल Forestry पर टर्म यूज़ करते करते हम लोग नेशनल कमीशन पर पहुंच गए थे, लेकिन अभी हमें वापस वहीं अड़सठ सिक्सटी एट की बात कर रहे थे। सिक्सटी एट में अपना आया था फॉरेस्ट टाइप्स इन इंडिया और नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की रिपोर्ट। अब आता है सत्तर। सत्तर में गुजरात इंडिया का ऐसा पहला स्टेट होता है जो अपने यहाँ सोशल Forestry की प्लांटेशन करना स्टार्ट कर देता है। तो क्वेश्चन आता है कि इंडिया का पहला स्टेट जिसने सोशल Forestry को अडॉप्ट किया, गुजरात। आप थोड़ा इसे सीरियस भी ले सकते हो या मजाक भी ले सकते हो। जो इंडस्ट्रीज़ हैं उन्हें पता होता है कि उन्हें क्या करना है, लेकिन उनकी रिक्वायरमेंट जो है उन्हें फुलफिल होने में टाइम लगता है। लगता है तेज़ बारिश हो रही है तो बादल की शायद आपको आवाज़ आ रही हो। फॉर एग्जांपल के लिए नीम कोटेड यूरिया, हम लोगों ने नीम कोटेड यूरिया 2012-15 के बाद 12 से 13 इस टाइम पे सुना होगा आपने नीम कोटेड यूरिया। लेकिन नीम कोटेड यूरिया के लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन के लिए आपके नीम की बहुत बड़ी प्लांटेशन होनी चाहिए, और ये इतनी सारी नीम की प्लांटेशन कब आएगी, कहाँ आएगी? तो गुजरात में जब ये सोशल Forestry प्रोजेक्ट चले तो ये 80 के टाइम पे वहाँ नीम की प्लांटेशन की गई थी। जो उनने उस टाइम पे 80-90 में प्लांटेशन की, उसको आज ये यूटिलाइज कर रहा है। मतलब सोचो इंडस्ट्रीज कितने आगे पहले सोच रही थी कि हमें कहाँ जाना है। तो सोशल Forestry गुजरात में कब शुरू हुआ? 1970 में। उस टाइम पे ये सोशल Forestry गुजरात में आया।